नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं Live Law. POCSO यानी protection of children against sexual offence, Hindi में कहें तो यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण। इससे जुड़े एक केस में Patna High Court ने स्पेशल कोर्ट को फटकार लगाई, स्पेशल कोर्ट के फैसले को भी रद्द कर दिया। दरअसल स्पेशल कोर्ट ने आठ साल की बच्ची से रेप के मामले का ट्रायल एक ही दिन में पूरा कर लिया और उसी दिन उम्र कैद की सजा भी सुना दी थी। जस्टिस ए एम बदर और जस्टिस संदीप कुमार की डिवीजन बेंच ने मामले की सुनवाई की। बेंच ने कहा कि जिस तरह से एक दिन में सारा ट्रायल पूरा कर सजा सुना दी गई, वो वाकई में हैरत में डालने वाला है। नेचुरल जस्टिस के सिद्धांतों का उल्लंघन है। कोर्ट ने स्पेशल कोर्ट के फैसले को रद्द कर रेप के आरोपी के पक्ष में आदेश जारी किया। high court ने अपने आदेश में कहा कि आठ साल की बच्ची से रेप के मामले में फिर से ट्रायल कर उचित तरीके से सुनवाई की जाए। पहले पूरे केस को समझ लीजिए, फिर कोर्ट ने जो कहा उस पर आएंगे। केस के मुताबिक आरोपी एक बच्ची को बहला फुसलाकर अपने साथ ले गया। बच्ची की उम्र आठ साल थी। उसने बच्ची का रेप किया। इसके बाद वो मौके से भाग गया। बच्ची घर पहुंची, अपनी मां को घटना के बारे में बताया। बच्ची को मेडिकल टेस्ट के लिए भेजा गया। माता-पिता ने उसी दिन आरोपी के खिलाफ आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर ए बी यानी बारह साल की उम्र से कम की बच्ची से रेप और pocso act की धारा चार के तहत शिकायत दर्ज कराई। जांच के दौरान आरोपी गिरफ्तार कर लिया गया, चार्जशीट दायर की गई। उसके बाद एक स्पेशल pocso act के तहत केस तैयार हुआ। स्पेशल कोर्ट ने मामले का संज्ञान लिया और फिर उसी दिन आरोप तय कर दिए। मामले में सबसे खास बात यह है कि जिस दिन आरोप तय किया गया था उसी दिन आरोपी को पुलिस के कागजात दिए गए थे। उसी दिन सुनवाई पूरी हुई। कोर्ट ने आरोपी को दोषी ठहराया, उम्र कैद की सजा सुना दी। निचली अदालत के आदेश के खिलाफ आरोपी ने high court में अपील की। high court ने कहा कि निचली अदालत की तेजी को देखकर हमें धक्का लगा। रेप जैसे संगीन मामले में स्पेशल जज ने जिस तरह से जल्दीबाजी दिखाकर ट्रायल एक दिन में पूरा करके सजा सुना दी, वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्कीस की भावना के अनुरूप नहीं है। trialcourt को यह भी देखना चाहिए था कि मामले के हर पहलू पर बारीकी से बहस की जाए। ट्रायल में इस तरह की जल्दबाजी कानून के राज पर एक धब्बा है। high court ने इस बात पर भी हैरानी जताई कि पुलिस के कागजात आरोपी को उसी दिन मुहैया कराए गए थे जिस दिन आरोप तय किए गए थे। बेंच ने कहा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्कीस के तहत आरोपी को भी कुछ अधिकार मिले हैं। स्पेशल कोर्ट को इसका ख्याल रखना चाहिए था, उसे मामले की गंभीरता को भी देखना चाहिए था। इस पर भी ध्यान देना चाहिए था कि निष्पक्ष सुनवाई हो, लेकिन इस मामले में ऐसा नहीं हुआ। रेप जैसे मामलों में एक दिन में ट्रायल पूरा नहीं किया जा सकता है। high court ने आखिरी में कहा कि trialcourt ने आरोपी को दोषी ठहराते हुए और सजा सुनाते समय कानून की उचित प्रक्रिया का पालन नहीं किया।
इसी तरह के legal अपडेट्स पाने के लिए Live Law को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। साथ ही कानून से जुड़ी खबरें पढ़ने के लिए आप Live Law की हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। शुक्रिया।